अगर आपको ब्लूटूथ करते समय कुछ इस तरह की प्रॉब्लम देखने को मिल लए यहां पे आपके डिवाइस का नम देखने को मिल ला है चेक फॉर इसू एंड ट्राइगें तो इस आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा किस तरह से आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं तो चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं जान लेते हैं इसके लिए अब आपको क्या करना हुगा जिससे आप कनेक करने उस का यहां पर आपको नेम दिखाई देगा तो आपको उस पर क्लिक करना है यहां पर आपको अन्पियर कर देना है यहां आपको कर देना है औ करना है और यहां पर आपको reset phone पर क्लिक करना है reset setting पर क्लिक करना है और यहां पर आपको verify कर देना है vlog से तो यह आपको कर देना है यहां से आपको यह setting reset कर देनी है setting reset करने के बाद आपको यह चैक कर लेना है कि आप जिससे भी connect कर रहे हैं वो device पहले से किसी और डिवाइस से connected तो नहीं है तो यह आपको नहीं कवार कंफर्म कर लेना है उसके बाद आपको Bluetooth सेटिंग में फिर से आना है और आपको इसे on करना है और आपको यहां पर उससे पेर करके देखना है तो यहां पर ना मैं अपने Bluetooth को on कर लेता हूं तो अब आपको यहां पे इससे connect करना है और यहां पर कनेक करें उससे पहले ना आपको निए डिवाइस को क्वार रिस्टार्ट कर लीना है तो यहां पर आपको अपने web की प्रेस करके रखना होगा है कुछ सब्सक्राइब आप आपको डिखनी को मिलेगा तो आपको इसे रिस्टार्ट कर देना तो अभी न Pengौ इसन ने नहीं दिखा सको मनं कर判ा macam कि मैंनेंcidos तो यह वीडियो में बंढारू वे कट जाईगी तो यह आपको खुद कर लेना है और इसके बाद अब आपको Bluetooth सेटिंग में जाना है तो restart जरूर यह रिस्टार्ट आपको कर लेना है तो यहां पे न हम इसे लाव कर देंगे और प्यर कर देंगे तो इसके बाद यह जो है connected हो चुका है तो देख सकते हैं हमारी यह problem आ रही थी वो अब ठीक हो चुकी है तो कुछ इस तरह से आपको यह जो मैंने आपको settings बताईयों ने आपको करना है जिसके बाद आपकी यह जो problem है वो आसानी से ठीक हो जाएगी तो मुझे अमीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो उस वीडियो को like कीजी, share कीजी इस चैनल पर अगर आप पहली बाद आये हुए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजीए